आपकी विश्वास पर ही आगे सवाल बढ़ाऊंगी और आप ही का विश्वास था जिसने कह दिया था कि साब मंदिर तो बन कर रहेगा थोड़ा इंतजार जरूर करना होगा तो ये दिव्विग्यान किस रूप में प्राप्त हुआ था और खास्तोर से वो अयुद्या में व पूर्व प्रदान मंत्री अठल विहार वाजपे जी ने हमको बुलाए थे 2001 में फिर 2002 में कि बुले आप इसमें कुछ बाचीत चलाएं उस वक्तों सब में ये था कि इसमें कुछ करना चाहिए तो तब हमने जो 2003 में आपने देखा होगा जो प्रपोजल हमने दिया था आप अपने राम मंदिर के लिए दे दिया जाए अब हुआ वही वही हुआ ये 2003 में आपने बता दिया था मांगा तो नहीं उन्होंने पांच एकर फिर अपना प्रपोज किया था कि ता कि दोनों समुदाय में सवहार जिता बना रहे इस कारण से तो वह बात संपन हुआ कि देवकाली मंदिर है मैंने कभी सुना नहीं था देवकाली मंदिर का अब जैसे इसका भास हुआ फिर पता लगाया वो जीन शीर्न था लगी वहां इतनी सारी हिंसाये हिंसात्मा गटनाये हुई है लोग भाईबीत रहे तनाव बड़ा बढ़ता रहा तो फिर वह देवक कि देवकाली मंदिर का पुनरुद जीवन क्या था उस वक्त अशुक सिंगल जी भी आये थे और भी वरिष्ट लोग दिली से सब जगे से आये उस वक्त भी दगा कि उसके बाद 14 साल लगेगा इसका कोई निधान उतने में ऐसा ही हुआ जी और आपने जो अभी वाहर जो देखते हैं जो स्तूल जगत है ये सुख्षम जगत से चलाईमान होता है सुख्षम जगत की जो चीजे हैं वही आरादना है पूजा तुब सूक्ष्म से ओ कि बकूए भागवान श्रीक कुष्ण कि नहीं का रagu Universal जगत सर वंसारा जगत देवताओं के अदीन है हिस मंत्रा दीनम तो मंत्र के अदीन है जारे देवता तो इस तरह से एक सूक्ष्म जगत की जो पोष्टी करन होने पर स्तूल जगत का काम सराग हो जाता है अनकूल हो जाता है क्या बात है गुरू जी बहुत सुन्दे ABP News आप को रखे आगे